नमस्ते दोस्तों मैं रहनु सेंग अपने चैनल कुकिंग विद रेनु में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आज की मेरी रेसिपी है मोटी मिर्च का भर्मा अचार बनाने की मिर्च के अचार के बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल पर अप्लोड हैं जो आप लोगों ने बहुत पसंद की हैं आज जो हमी मोटी मिर्च का अचार बनाएंगे इसको राजिस्थानी स्टाइल में बनाएंगे तो हमें नहीं लेनी है, तो हमें मिर्च झाटके लेनी हैं जबFrankly कोई चाटके लेंगे आप चाहें तो एक साफ धुले हुए कॉटन के कपड़े से इनको रगड के पहुचके भी साफ कर सकते हैं तो अब हमने एक सूखा साफ धुला हुआ आये मिर्च लेंगे और इसका डंठल है कटै के अलग कर देगे और इसको मर्च तैयार करनी है यह देखिए, तो यह देखिए, सारी मिर्चे हमने इस तरह से कट मार्क लगाते हुए, इस मिक्सिंग बोल में ट्रांसफर कर ली है, तो अब मैं इसमें एड़ करूंगी, एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक हमें इसमें थोड़ा सा जादा एड़ करना है, जिससे कि जो मिर्चे हैं जल्दी से गल जाएंगी, तो यहाँ पर मैं इसमें इसी चम्मच से तीन चम्मच के लगभग नमक एड़ करूंगी, यह देखिए, तो यहाँ पर हमने इसमें तीन चम्मच नमक एड़ कर दिया ह इस तरह से रगड़ते हुए हम सारी मिर्चों पर लगा देंगे तो ये देखिए नमक और हल्दी मिर्चों में अच्छे से लग गया है तो अब हम इसको ढटके चार से पांच दिन के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे कि दिन में एक दो बार हम मिर्चों को पलटते रहेंगे तो अब हम इन मिर्चों को चार दिन के बाद चेक करेंगे चार दिन हो गए हैं और मिर्चों को हम दिन में एक से दो बार पलटते रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि मिर्चों ने पानी छोड़ दिया है हमने जो नमक और हल्दी लगाया था यह देखिए और इस तरह ऐसे हम देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो मिर्च हैं यह सॉफ्ट हो गई है गल गई है अच्छे से तो इनको हम एक प्लेट में निकाल तो यहाँ पर हमने एक प्लेट ले ली है और इन मिर्चों को हम इस प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे अगर आप ऑजय देखे इस तरह से और सिंगिल लेयर करते हुए हम प्लेट में इनको फैला देंगे और इस पानी को आब हम फैक देंगे इसका यूज हमें नहीं करना ह मिर्चे यहाँ पर में प्लेट में सिंगिल लेयर करके के इनको फैला दे रही हूं और इनको दो घंटे के लिए धूप में रख दैंगे जिससे कि जो भी इसले पानी होगा वो निकल जाए मिर्चों को हमने दो घंटे के लिए धूप में रख दिया था तो इनका जो पानी है पूरी तरह से आप देख सकते हैं कि जड़ गया है यानि इसमें अब पानी बिल्कुल नहीं अगर पानी रहेगा तो हमारे यह अचार खराब हो जाएगा आप देख सकते हैं मिर्चे सॉफ मैथी दाना जादा हमें मैथी दाना नहीं इसमें डालना है साथ में इसमें डाल रही हूं आधा चम्मच अजवाइन इसी चम्मच से दो चम्मच हमने लिए हैं सॉफ साथ में हमने लिया है तीन चम्मच सरसों आप यहां पर राई का भी उज़ कर सकते हैं आधी चम्मच के लगभग में इसमें एड कर रही हूँ कलोंजी सारे मसालों को हम लो फ्लेम पर हलका सा भून लेंगे जिससे कि इनकी नमी निकल जाए बहुत ज्यादा हमें इनको नहीं भूनना है धीमी गैस पर हमने खड़े मसाले थोड़े से भून लिये हैं गैस की फ्लेम को हम आफ कर दे अब हमने ले लिया है एक मिक्सिंग बोल जो भी हम बोल लेंगे वो भी पूरी तरह से सूखा हुआ होना चाहिए तो इसमें हम डाल देंगे दरदरा पिसा हुआ मसाला आप देख सकते हैं कि मैंने इसको जादा फाइन नहीं बनाया है यह देखिए अब मैं इसमें एड कर हुआ है घट्टे पंड के लिए एक चम्मच आमचूर पाउडर एक चम्मच हल्दी पाउडर के लिए अधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर जिससरे चार का कलर अच्छा आए गई तीखा नहीं होता है फ्लेवर के लिए थोड़ी सी में एड कर रही हूं हिंग अम पर तो सद्पाइब बढ़ा सरसों का तेल यहां की सेल्ट लाइब बढ़ाने के जया हैँ अचार कि सेल्फ लैब बढ़ाने के लिए यहां पर में वेने क्ने और यानि सिर्का वी एड करूंगी थोड़ा फै सिर्का आप अचार में जरूर एड़ करें इससे जो अचार है हमारा जल्दी खराब नहीं होता है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक चम्मच यह सिर्का लिया है तो इसको भी हम इसमें एड़ कर देते हैं अब हम सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करके आप देखेंगे कि जो हमारा यह अचार का मसाला है यह बिलकुल रेडी है यह देखिए मिर्चों को हमने दो भिंटे के लिए धूप में रख दिया था तो इनका जो पानी है पूरी तरह से आप देख सकते हैं कि जढ़ गया है यानि इसमें पानी बिलकुल नहीं अगर पानी रहेगा तो हमारा यह अचार खराब हो जाएगा आप देख सकते हैं मिर्चे मिर्चा भर के रेडिकल लेंगे देखे इस तरह से अच्छे से दबाते हुए हमें मसाला भरना है बहुत टेस्टी अचार यह लगता है राजिस्थान साइड में इसी तरह से लगभगी अचार बनाया जाता है तो आप इस अचार की रेसिपी को एक बार बनाकर जरूर ट्र इसी तरह से मसाला भर के रैडि कर लेते हूं तो यह देखिए हमनेसारी मिर्चे जो मसाला भर के रैडिकल ली है मसाला अच्छे से इन में भर गया है तो इनको हमें काच के जार में भरके तीन से चार दिन तो दोस्तों अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना विल्कुल भी न भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू बाइबाइब